आज तक रेटियो, सुनता है सारा जहां ग्यान भ्यान अरब सागर में बना चक्रवाती तुफान, विपर जोई गुजरात के तटवर्ती इलाकों से टक्राना शिरू हुआ और ये प्रक्रिया करेब आधी राद तक जाई रही लैंड फॉल की प्रक्रिया 15 जून आधी राद तक चलती रही इस कारण यहाँ 115 से 125 किलोमेटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवाएं चली और समंदर में उंची उंची लहरे उठी यह अपने पीछे भारी तबाही छोड़ गया जगा जगा पेड और खंबे गिर गए तुफान के कारण भाव नगर में दो लोगों की मौत हुई 22 ज़ादा लोग खायल हुए अब तक 94,000 लोगों को सुरक्षिस थानों पर शिफ्ट किया गया है जब भी साइकलोन आते हैं इस तरह की तबाही जरूर ही होती है तो आज के ग्यान ध्यान में हम आपको बताएंगे कि आखिर साइकलोन क्यों आता है और आखिर क्यों अब इसके आने की जो फ्रिक्वेंसी है वो बढ़ती जा रही है साइकलोन तीवर है या मध्यम है ये भी कैसे तरह किया जाता है नमस्कार, मैं हूँ खुश्ब कुमार और आप सुन रहे हैं आज तक रेडियो पर ग्यान ध्यान साइकलोन शब्द ग्रीक भाषा के साइकलोस से लिया गया है जिसका मतलब है साप की कुंडलिया इसे ऐसा इसलिए कहा जाता है क्योंकि बंगाल की खाड़ी और अरब सागर में ट्रॉपिकल साइकलोन समुद्र में कुंडली मारे सापों की तरह दिखाई देते हैं चक्रवात एक गोलाकार तुफान यानि सर्कुलर स्टॉम होते हैं जो गर्म समुद्र के उपर बनते हैं जब ये चक्रवात जमेन पर पहुंचते हैं तो अपने साथ भारी बारिश और तेज हवाई लेकर आते हैं ये हवाई उनके रास्ते में आने वाले पेडों गाड़ियों और कई बार तो घरों को भी तबाह कर सकती है जब किसी चक्रवात की गती 31 किलोमेटर प्रति घंटे या उससे कम होती है तो इसे लो प्रेशर एरिया के रूप में जाना जाता है जब चक्रवात की गती 31 से 49 किलोमेटर प्रति घंटे होती है तो ये तुफान बन जाता है और जब ये 89 से 118 किलोमेटर प्रति घंटे की रफ़तार तक पहुंच जाता है तो ये गंभीर चक्रवाद बन जाता है 221 किलोमेटर प्रति घंटे से कम और 119 किलोमेटर प्रति घंटे से अधिकी गति को अत्यंत गंभीर चक्रवात कहा जाता है पिछले कुछ सालों में कई बार सैक्लोन यानि इसकी फ्रिक्वेंसी जो है वो बढ़ती जा रही है आज तक रेडियो के साइंस जॉनरिस रचीक मिश्र बताते हैं इसकी कारण देखे सबसे बड़ा रीजन जो है इसका वो है समुद्री सतह का गर्म होना अरब सागर और बंगाल की खाड़ी बंगाल की खाड़ी पहले ज़्यादा जानी जाती थी चक्रवाती तूफानों के लिए जिनको साइक्लोन हम लोग बोलते हैं लेकिन पिछले एक दशक में करीब अरब सागर में तूफान ये ज़्यादा उठने लगे है ग्लोबल वामिंग की वज़े से समुद्री सतह का टंपरेचर बढ़ रहा है और जब भी टंपरेचर बढ़ता है तो अगर किसी ओपन स्पेस में हो रहा है एक बहुत बड़े समंदर के इलाके में तो वहां पर लो प्रेशर एरिया बनता है और उपर बादल क्रियेट होते हैं फिर वो तेजी से आगे बढ़ते हैं और दिशा हमेशा आप ध्यान दें तो आप अगर कभी हवाओं के चलने का नक्षा देखेंगे तो इस सीजन में अमेरिका की तरफ से, अगर हम नक्षे के हिसाब से बताएं, तो अमेरिका की तरफ से हवाओं आती हैं पूरब की तरफ तो ये काफी गरम हवाओं होती है और तेंपरेशर बढ़ता रहता है, और पानी से भाप ऊपर उठता रहता है, गरम हवाओं के साथ उपर मिलके बादल बनाते हैं और तेजी से आगे बढ़ते चले आते हैं ये सबसे बड़ी वज़ा है इस समय जो है चक्रवाती तूफानों के बढ़ने की पूरवी पाकिस्तान के बांगलादेश बनने से लगभग साल भर पहले एक ऐसा तूफान आया था जिसमें लाखों लोग मारे गए थे उस तूफान का नाम भोला था इस तूफान को दग्रेट भोला भी कहा जाता है इसे अब तक का सबसे खतरनाक और जानलेवा तूफान मा इतना शक्तिशाली था कि इसकी वज़ा से समंदर में 20 फीट उची लहरे उठने लगी थी लगभग 200 किलोमेटर प्रतिगंटे की रफदार से हवाई चल रही थी तट्टिये और गंगा डेल्टा के निचले मैदान में रहने वाले लोगों को समहलने तक कभी मौकार नहीं म साइकलोन 27 दिसंबर 1881 से शुरू हुआ था और 8 अक्टूबर को सबसे अधिक नुकसान पहुंचाया फिर है कोरिंगा साइकलोन भारत में आया था 1849 में मौत का आंकड़ा 3,25 नमबर 1849 को आंधर प्रदेश के कोरिंगा में आये इस साइकलोन ने करीब 25,000 जहाजों को भी बर्बाद कर दिया इस साइकलोन के दुरान 40 वीट उंची लहरे उट रही थी बैकर गंच साइकलोन बांगलादेश में आया था 1876 में मौत का आंकड़ा 2,29 अक्टूबर से लेकर 1 नमबर 1876 तक इस साइकलोन ने कहर मचाया था करीब आधे लोग साइकलोन के साथ बह गए जबकि आधे लोग बाद में भुखमरी के वज़ा से मर गए अब कुछ उन बड़े साइकलोन पर नजल डालते हैं जो पिछले 10 सालों में आये हैं चक्रवाद ताउते एक बहद गंभी चक्रवाद था इसने 17 माई 2021 को गुजरात के दक्षणी तट पर दस्तक दी थी उस समय देश कोविड-19 की दूसरी लहर से जूज रहा था US Joint Typhoon Warning Center के मताबिक इसने 185 किलोमेटर परती घंटे की अधिक्तम निरंतर हवाओं को पैक किया इसने देश के पश्मी तट को प्रभावित किया था इस चक्रवाद में 100 से अधिक लोगों की मौत हुई थी साल 1999 के ओडिशा के सूपर साइकलोन के बाद बंगाल की खाड़ी के उपर पहला सूपर साइकलोन अमफान आया था अमफान ने 20 माई 2020 को पश्रिम बंगाल में सुंदर बन के पास दस्तक दी थी इस चक्रवाद की वजह से भारत में लगभग 14 अरब अमेरिकी डॉलर का आर्थिक नुकसान हुआ था और 129 लोगों की मौत हुई थी चक्रवाद फेनी ने 3 माई 2019 को उडिशा में पूरी के पास 175 किलोमेटर पर ती घंटे के रफ़तार से भारत के पूरवी तटपर दस्तक दी थी इस अत्यंत गंभीर चक्रवादी तुफान ने 64 लोगों की जान ले थी चक्रवाद वर्दा ने 12 दिसंबर 2016 को चन्ने के पास दस्तक दी थी इसे एक बहुत ही गंभीर चक्रवादी तुफान के रूप में चिन्हत किया गया था वर्दा ने तमिलनाडू में 18 लोगों की जान ली थी चक्रवाद हुधुद ने 12 अक्टूबर 2014 को आंधर प्रदेश और ओडिशा के 30 शेत्रों में तबाही मचाई थी चक्रवाद ने लगभग 124 लोगों की जान ली थी चक्रवाद फेलिन ने 12 अक्टूबर 2013 को फेलिन गंजम दिले के गोपालपूर के पास ओडिशा के तट से टकराया था जिस समय चक्रवाद टकराया उस समय हवा की गती लगभग 200 किलोमेटर प्रती घंटा थी इस चक्रवाद की वजह से राज्जे के 18 जिलों के 171 ब्लॉकों में लगभग 1.5 करोड प्रभावित हुए थे इस चक्रवाद में 44 लोगों की जान गई थी तो ये था हमारा आज का ग्यान धान आपको कैसा लगा आप हमें बता सकते हैं आज तक डॉट कॉम पर आपसे अगले हफते होगी मुलाकात तब तक के लिए नमस्कार हलो मैं रभी शेरिल आपसे मुखाते हूँ पॉड कास्ट की दुनिया में गोता लगाना चाहते हो तो कान लगा कर सुनिए आज तक रेडियो क्योंकि यहां आते हैं तीन ताल पढ़ाकु नितन, स्टोरी बॉक्स, बल्ला बोल और और भी कई मज़दार पॉड कास्ट आज तक रेडियो सुनता है सारा जहां